पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज ने कहा कि सरकार यात्रा को लेकर पूरी तैयारी कर रही है। सभी विभागों के अधिकारियों को पहले ही व्यवस्थाएँ चाक चौबंद करने के निर्देश दे दिए गए हैं। उन्होंने कहा कि हमारा फोकस चारधाम यात्रा और ऑल वेदर रोड पर है। महाराज ने कहा कि जिन स्थानों पर भूस्खलन होता है, वहाँ जेसीबी मशीनों को तैनात कर दिया गया है। अगर मार्ग बंद होता भी है तो उसे तत्काल खोल दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि चारधाम यात्रा पर आने वालों के लिए मास्क और सैनिटाइजर के साथ ही रजिस्ट्रेशन अनिवार्य कर दिया गया है।
नहीं, टूरिज्म तो चारधाम यात्रा हमारी जो है इस समय चलने वाली है और उसके लिए हमने सारे जो है प्रबंध कर दिए हैं और इसमें हमने मास्क जो है कंपलसरी कर दिया है और सैनिटाइजेशन कंपलसरी कर दिया है। इसके साथ साथ रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है और जो भी टाउन्स की कैरिंग कैपेसिटी होगी उसके मुताबिक लोग वहां जा पाएंगे।